Nanda karnataki, जिन्हें nanda के नाम से जाना जाता है, एक महान भारतीय अभिनेत्री थी, जिन्होंने मुख्य रूप से हिंदी और मराठी फिल्मों में काम किया। उन्होंने अपने 30 साल के करियर में लगभग 300 फिल्मों में काम किया। nanda का जन्म 8 जनवरी उन्नीस सौ उनतालीस को बॉम्बे में एक शो बिजनेस मराठी परिवार में हुआ था। उनके पिता अभिनेता मास्टर विनायक थे और उनकी मां सुशीला थी। nanda सात भाई बहनों में तीसरी थी। 1948 में उन्होंने 5 साल की उम्र में फिल्म मंदिर में एक बाल कलाकार के रूप में अभिनय की शुरुआत की। वो बेबी nanda के नाम से मशहूर एक बाल कलाकार के रूप में विकसित हुई और बाल कलाकार के रूप में कई अन्य फिल्मों में दिखाई दी, जिनमें जग्गू और अंगारे शामिल हैं। जब nanda किशोरी थी तो शांताराम राजाराम वानकुद्रे ने उन्हें तूफान और दिया 1956 में कास्ट किया और उन्हें अब बेबी nanda नहीं बल्कि सिर्फ nanda कहा जाने लगा। उन्नीस सौ सत्तावन में भाभी की रिलीज के साथ उन्हें पहचान मिली, जिसके लिए उन्हें सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेत्री के रूप में अपना पहला फिल्मफेयर नामांकन मिला। उन्नीस सौ उनसठ में छोटी बहन में nanda की शीर्षक भूमिका ने उन्हें स्टार बना दिया और एक प्रतिभाशाली अभिनेत्री के रूप में मान्यता प्राप्त की, जो दुखद भूमिकाएं निभा सकती है। उन्होंने आंचल 1960 के लिए फिल्मफेयर सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेत्री का पुरस्कार जीता। यह एक बड़ी उपलब्धि थी, ये देखते हुए कि वो अभी भी किशोरी थी। उन्होंने देव आनंद को काला बाजार में उनकी बहन की भूमिका से प्रभावित किया और इसके साथ ही Waheeda rehman भी प्रभावित हुई, जो आजीवन उनकी दोस्त रही। आनंद ने उनसे वादा किया कि वो उन्हें अपनी अगली फिल्म हम दोनों में अपनी नायिका बनाएंगे, और बनाया भी। जब फिल्म हिट हुई तो उन्हें और अधिक नायिका भूमिकाएं मिली। उन्हें एक उदार और दयालु अभिनेत्री माना जाता था, जो चार दीवारी में तत्कालीन अज्ञात Shashi kapoor के साथ अभिनय करने के लिए सहमत हो गईं। हालांकि फिल्म फ्लॉप हो गई, फिर भी उन्होंने सात और फिल्में साइन की, जिसके लिए कपूर हमेशा उनके आभारी रहे और उन्हें अपनी पसंदीदा अभिनेत्री बताया। उनकी सबसे बड़ी हिट jab jab phool khile थी, जिसमें nanda ने एक ग्लैमरस पश्चिमी महिला की भूमिका निभाई थी, जो कपूर द्वारा निभाए गए मूल कश्मीरी से प्यार करती थी। इस फिल्म ने उनके करियर को एक ट्रेजेडियन से एक ट्रेंडी फैशनेबल स्टार में बदल दिया। उसी वर्ष उन्हें एक और बड़ी हिट मिली, मर्डर मिस्ट्री गुमनाम, जिसने उन्हें नायिकाओं की शीर्ष श्रेणी में ला खड़ा किया। वह अगले नौ वर्षों तक नायिका की भूमिकाएं निभाती रहीं और इत्तेफाक उन्नीस सौ उनहत्तर में एक बार फिर अपनी छवि एक अच्छी लड़की से व्यभिचारिणी स्लैश हत्यारी में बदला, जिससे उन्हें सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री के रूप में फिल्मफेयर नामांकन मिला। इसके अलावा उन्होंने मेरा कसूर क्या है, तीन देवियां, बड़ी दीदी, धरती कहे पुकार के और ट्रेन जैसी कई और हिट फिल्में दी। उन्नीस सौ बहत्तर में शोर में उन्होंने एक यादगार कैमियो किया। नायिका के रूप में उनकी आखिरी फिल्म उन्नीस सौ चौहत्तर में नया नशा थी, जिसमें उन्होंने एक ड्रग एडिक्ट की साहसी भूमिका निभाई।
फिर वो कई वर्षों तक स्क्रीन से गायब रहीं और उन्नीस सौ बयासी में तीन फिल्मों में फिर से दिखाई दी मजदूर, आहिस्ता आहिस्ता और प्रेम रोग। बाद की दो फिल्मों ने उन्हें सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेत्री के रूप में लगातार फिल्मफेयर नामांकन दिलाया। सभी तीन फिल्मों में उन्होंने सहयोग से अभिनेत्री पद्मिनी कोल्हापुरे की मां की भूमिका निभाई। फिर उन्होंने हमेशा के लिए फिल्मों से संन्यास ले लिया। बेहद शर्मीली और अंतर्मुखी nanda अपने परिवार और दोस्तों के करीब रहकर अपने तक ही सीमित रहीं। अधेड़ उम्र की nanda अंततः फिल्म निर्माता manmohan desai से शादी करने के लिए राजी हो गई। उन्नीस सौ बानवे में सगाई हुई, लेकिन शादी होने से पहले मनमोहन की एक इमारत से गिरने से मृत्यु हो गई। अपनी मां और भाई की मौत के साथ साथ उस मौत ने उन्हें सुर्खियों से और भी दूर कर दिया। वह अपनी सहेलियों Waheeda rehman, साधना शिवदासानी, आशा पारेख, शम्मी, हेलेन और सायरा बानो के साथ लगभग अपने अंतिम दिन तक संपर्क में रहीं। 25 मार्च 2014 को अचानक दिल का दौरा पड़ने से उनकी मृत्यु हो गई।